दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके ही अपने YouTube channel पे। और आज हम बात करेंगे फिनटच के बारे में। फिनटच का जो मैंने गूगल के ऊपर सर्च किया वो आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, और कुछ नहीं, जो मैंने सर्च किया वो बता रहा हूँ। अदरवाइज़ आपके हिसाब से ज्वाइन करो, आपके हिसाब से सब कुछ करो। मार्केट है, पैसा है तो रिस्क है, सब कुछ है, ठीक है। तो यहाँ पे जब मैंने सबसे पहले इसको सर्च किया ट्रस्ट पेलोड के ऊपर, डॉट कॉम के ऊपर इसका रिव्यू देखने की कोशिश की, इसकी वेबसाइट मैंने यहाँ पे डाल दी और यहाँ पे चेक किया, भाई इसका रिव्यू आप चेक करेंगे, इतनी बड़ी कंपनी है और इतने बड़ा मार्केट है, ठीक है, इतना बड़ा मार्केट है, साला चाइना में चल रहा है, लंदन में चल रहा है, अमेरिका चल रहा है, 150 कंट्री में चल रहा है। और इसके यहाँ पे रिव्यू देखिए, ट्रस्ट पायलट के अंदर जीरो, यहाँ पे आप चेक करिए जीरो, भाई कुछ भी नहीं है, ठीक है, कुछ भी यहाँ पे आपको कुछ भी देखने के लिए नहीं मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये जो सिस्टम है इसके इसके जो डोमेन नेम है उसकी आईपी लोकेशन आप चेक करना। आईपी लोकेशन उसका छः जगह का है भाई, ठीक है। डोमेन नाम भाई छः जगह, यूनाइटेड स्टेट का है कंट्री, और ये यूनाइटेड है, अलग अलग गांव का कर दिया सब जगह, ये अलग गांव का है, कुछ सिटी ये इसमें अलग है, इसमें ओकलैंड कर दिया, इसमें सन फ्रांसिस्को कर दिया, इसमें अलग है, मतलब कि कुछ भी नहीं है सेटल, मतलब कि यहाँ पे आपको हर जगह हर सब कुछ अलग अलग देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। ये आप चेक कर सकते हैं, कॉन्टेक्ट आईपी एड्रेस जो है आपको यहाँ पे हर एक आईपी एड्रेस इसका चेंज मिलेगा। चलो ये हो गई भाई, इन्वेस्टमेंट करना नहीं करना वो आपकी मर्जी है, मैं ओनली बता रहा हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं जो एक वेबसाइट है जिसमें काफ़ी ट्रैफिक होता है, उस जो ट्रैफिक जो कंपनी है ट्रैफिक के एक ऑथोराइजेशन करती है, ठीक है। यहाँ पे आप, मैंने जब यहाँ पे चेक किया डोमेन ओवरव्यू, ठीक है, डोमेन ओवरव्यू fintoch डॉट आई ओ, यहाँ पे मैंने डाल दिया रूट डोमेन, और इसका जो ऑथोरे ऑथोराइजेशन स्कोर है बिल्कुल ही जीरो है। आप यहाँ पे चेक करिए भाई, search traffic, paid search traffic का यहाँ पे कुछ नहीं है। बैंकलिंक की बात करते हैं तो 27 तरह से इन्होंने टाइप कर रखा है। मैं वर्ल्ड वाइड की कर रहा हूँ, ठीक है, मैं वर्ल्ड वाइड की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे कुछ भी आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, सब कुछ खाली खाली, इसमें कुछ भी नहीं है। बैंकलिंक इसने वो कर रही है, create wallet, Fintoch create wallet, Fintoch create wallet, बस उनतीस जगह इन्होंने बैंक लिंक कर रखी है। और ये डोमेन जो है ये रूट डोमेन है, ठीक है, ये रूट डोमेन जो कंट्री आईपी लोकेशन चेंज कर रही है वो इनके साथ टाइप है इनका। टाइटल यूआरएल की बात करते हैं तो इन्होंने चार जगह, चार से पांच जगह इन्होंने टाइटल टाइटल जब क्रिएट वैलेट करते हैं, एक फिनटोच की वेबसाइट ओपन करते हैं, एक लॉगिन करते हैं, तो इस तरह से ये लोग इन्होंने टाइटल का पेज भी यहाँ पे अलग कर रखा है। यहाँ पे आप चेक करो, आपके सामने कुछ भी नहीं है भाई, यहाँ पे आप किसी को भी कुछ भी बता दो, कुछ भी नहीं है, ठीक है।
ट्रस्ट पायलट को मैंने यहाँ पे आपको बता दिया और यहाँ पे इसमें सर्च किया वापस समुराई डॉट कॉम में पोजीशन ट्रैकिंग में, भाई इसमें भी कुछ भी नहीं है, ठीक है, इसमें भी कुछ भी नहीं है, इसका नाम और निशान नहीं है और ये पूरे वर्ल्ड में चल रहा है। अगर बात करते हैं Moz dot com domain analysis, जो डोमेन को एनालिसिस करता है और उसकी ऑथराइजेशन चेक करके बताता है, ठीक है, यहाँ पे भी कुछ भी नहीं है भाई, यहाँ पे आपको देख लो कुछ भी नहीं दिखाएगा इसका भाई, नो डाटा, इसका कोई डेटा ही नहीं रखा इन्होंने, ठीक है। तो ये बात है कि मार्केट में कितने दिन चलेगा वो आप अंदाज़ लगा लो, ठीक है। यहाँ पे मैंने वापस एक डोमेन एज जो कंपनी है वो यहाँ पे बताती है भाई डोमेन की एज क्या है, भाई यहाँ पे भी बता दिया भाई यहाँ पे रजिस्ट्रेशन ऑन, यहाँ पे कुछ नहीं है, मतलब कब एक्सपायर है उसका डोमेन, कब रजिस्ट्रेशन हुआ, कहाँ से रजिस्ट्रेशन हुआ, कुछ भी नहीं है। यहाँ पे आप सर्च करो ट्रस्ट पायलट के ऊपर, यहाँ पे भी कुछ भी नहीं है। आईपी लोकेशन में आपको यूनाइटेड स्टेट का दिखाएगा और बंदे बोल रहे हैं भाई चाइना का, कोई चाइना का बोलता है, कोई कहीं का बोलता है, कोई कहीं का बोलता है, ये बता रहे हैं यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट का, ठीक है। तो ज्वाइन करो भाई, अपने हिसाब से करना जो भी करना, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जब इसकी एनालि ट्रैफिक की बात की है, एनालिसिस की, तो एनालिसिस में इसका थोड़ा सा एक आया है जिसमें लगभग पाँच हज़ार लोगों ने यहाँ पे विजिट किया है, जिसमें अढ़ाई हज़ार लोगों ने इनकी वेबसाइट के ऊपर विजिट किया। परंतु भाई पूरे वर्ल्ड में चल रहा है तो क्या अढ़ाई हज़ार लोग ही मिलेंगे, पाँच हज़ार लोग ही मिलेंगे जनवरी के अंदर? बोनस रेट इनका फिफ्टी फोर है, जो कुछ भी नहीं है, जीरो की बरोबर है, ठीक है। ऑडियंस ओवरव्यू के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये नहीं बताएगा। ट्रैफिक जर्नी की बात करते हैं तो ये ये भी नहीं बताएगा क्योंकि लोग है। और बाकी आपके हिसाब से ज्वाइन करो, अपनी रिस्क पे ज्वाइन करो भाई, मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। और दूसरी बात मैं आपको एक बात और बताता हूँ भाई, बाइनांस के ऊपर आप अपना भी सर्च कर सकते हो। बाइनांस के ऊपर आप अपना नाम भी वहाँ पे उनकी एडिटिंग में डाल सकते हो। ऐसी कंपनी थी जैसे कि fintoch चल रही है, ऐसी एक C O P T S company थी, आपको भी पता होगा, सभी लोग जानते हैं C O P T S, कोप्ट नाम से, ऐसा कोप्ट ऐसे कोई कंपनी थी और उसने भी इसी तरह से वेबसाइट बनाई थी, इसी तरह से उसका प्रमोशन था भाई चाइना से एक परसेंट डेली है और दो महीने में इतना करोड़ों रुपए लेके गई आप अंदाज नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। दो महीने में पूरी तरह से कंपनी भग गई। इसी तरह से लेवल इनकम थी, सब कुछ इसी तरह से था, डोमेन वोमेन सब कुछ, प्रमोशन सब कुछ, कोई अलग नहीं है। यूट्यूब के ऊपर सर्च करोगे फिर इसके सी ओ पी कोप्ट, कोप्ट के बारे में तो आपको पता चल जाएगा, कोप्ट C O P T S plan, ठीक है। तो ये करना नहीं करना आपकी इच्छा, देखो मैं तो बता रहा हूँ बस और कुछ नहीं है। Thank you so much, धन्यवाद।